तो बच्चा पार्टी, अभी लास्ट टाइम जो है आपसे मेरी बात हुई थी और हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर को छः तक कर लिया था पिछली वीडियो में, और अब हम लोगों को यहाँ से आगे बढ़ना है और हम लोगों को अपने वीडियोस को यहाँ से कंटिन्यू करना है, राइट। तो यहाँ से हम लोग वीडियोस को देखते रहेंगे, क्वेश्चंस को देखते रहेंगे और सॉल्व करते रहेंगे और हम लोग यहाँ से अपना काम करते रहेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर कह रहा है कि हाल ही में छत्तीसगढ़ में नौ दो नए जिले बनने के बाद अब राज्य में जिलों की संख्या कुल कितनी हो गई है? तो देखो बच्चों, इसमें जो आंसर होगा आपका होगा थर्टी थ्री। क्वेश्चन नंबर एक सौ सात में, यानी कि अब छत्तीसगढ़ जो राज्य है, आपने छत्तीसगढ़ राज्य देखना अगर, तो आप मैप में जा करके एक बार यहाँ से आप देख सकते हो, आप इंडिया का मैप देखोगे अगर, तो छत्तीसगढ़ राज्य जो है, देखिए ये है छत्तीसगढ़ राज्य, और अगर आप यहाँ से देखोगे, यहाँ से छत्तीसगढ़ राज्य जो है, ये वाला हिस्सा आप जो देख रहे हो, ये छत्तीसगढ़ राज्य है यूपी का, सॉरी इंडिया का। तो जो छत्तीसगढ़ राज्य है, इसके अंदर जो टोटल जिले हैं अभी वर्तमान में, उनकी संख्या हो गई है थर्टी थ्री। अच्छा, हम लोग अब यहाँ से अपने क्वेश्चंस पे आए, तो अगर हम क्वेश्चंस पे आते हैं तो हम देखेंगे, थोड़ा सा सीख रहा हूँ, और ये बैक कहाँ से होगा भाई साहब, बैक कहाँ से होगा, ये तो वर्ल्ड का मैप है, ये यहाँ से बैक होगा। और हम वापस अपने क्वेश्चंस पे आते हैं। तो वहाँ से जो क्वेश्चन मैंने लिया था तो उसकी संख्या है थर्टी थ्री। अब दिक्कत नहीं होगी, हमने अब सीख लिया है। अच्छा, किस राज्य में शहरी क्षेत्र में सौ दिन का रोजगार मुहैया कराने हेतु इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना की शुरुआत की गई है? तो ये जो बच्चों इसकी ये है, ये राजस्थान में शुरू किया गया है, ठीक है। राजस्थान में सौ दिन का शहरी रोजगार गारंटी योजना की शुरुआत की गई है। अब अगर हम यहाँ से आगे बढ़ें तो आप क्वेश्चन नंबर एक सौ नौ देखिए। क्वेश्चन नंबर एक सौ नौ में, क्वेश्चन नंबर एक सौ नौ, चीन के वैज्ञानिकों ने किस नाम से चंद्रमा पर एक नए खनिज की खोज की है? चंद्रमा पर एक नए खनिज की खोज की है, तो इन्हें चेंजेसाइट वाई का नाम दिया है इन्होंने। क्या नाम दिया है? चेंजेसाइट वाइट, वाई, वाई का नाम दिया है। भारत में किस वर्ष तक टीबी उन्मूलन हेतु करने हेतु राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत योजना का आरंभ किया है? ये प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत योजना का आरंभ किया है। तो ये कब तक के लिए टारगेट किया गया? तो ये टारगेट किया गया 2025 तक। प्रधानमंत्री टीबी मुक्त योजना का जो प्रोग्राम है उसके तहत ये प्रोग्राम किया गया है कि ये आप देखिए, ये है प्रोग्राम भारत मुक्त योजना अभियान। इसकी जो ये जो ये जो प्रोग्रामिंग की गई है, इसके तहत टारगेट किया गया है कि 2025 तक जो है वो भारत को टीबी से मुक्त कर लिया जाएगा। अगर हम यहाँ से आगे देखें इसमें दिया हुआ है किस थीम के साथ 8 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस मनाया गया, यानी कि थीम क्या थी, किस थीम के साथ मनाया गया। तो बच्चा थीम था transforming literacy and learning space. जो आंसर है आपका वो क्या होगा, ट्रांसफॉर्मिंग लिटरेसी, ये है option transforming literacy and learning space, right. तो ये आपका क्वेश्चन नंबर है 111, उसका आंसर है सी। अगर आप यहाँ से आगे बढ़ोगे तो सिंगापुर ने भारतीय नौसेना के किस पूर्व चीफ नेवल स्टाफ को प्रतिष्ठित पिंगट जसा जेमलिंग पदक से सम्मानित किया है? तो अगर आप इसको देखोगे तो सुनील लांबा, जो भारत के नौसेना के पूर्व चीफ रहे हैं सुनील लांबा, उनको सम्मानित किया गया। आंसर हमारा है सुनील लांबा को। किसने सम्मानित किया है? सिंगापुर ने। और ये क्यों सम्मानित किया है? ये पिंगट जैसा जेमलिंग, वहाँ पर एक, एक वहाँ पर सम्मान है, उस सम्मान को दिया गया है। किसको दिया गया है? भारतीय नौसेना के पूर्व जो चीफ जस्टिस हैं सुनील लांबा को। बच्चों इन वीडियोस को जो है ना बार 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 देखो, बार बार देखो, बार बार देखो, जितना देखोगे उतना ज़्यादा आपको याद रहेगा। ये देख के छोड़ मत दो, एक बार में याद नहीं होगा, बार बार ध्यान से बात को सुनो। बिहार के गया में फल्गु नदी पर किस नाम से देश का सबसे बड़ा रबर डैम बनाया गया है, मतलब रबर का बांध बनाया गया है। तो ये इसका नाम जो है गया जी रबर डैम है। अब जैसे बिहार में गया है कहाँ, अगर हम इसको देखना चाहें तो थोड़ा सा हम लोग मैप पर आते हैं और मैप पर आकर के हम देख सकते हैं कि बिहार में गया जी है कहाँ। ठीक है बच्चों, तो हम लोग यहाँ से देख सकते हैं बिहार में गया जी है कहाँ। आप लोग यहाँ से आके देख सकते हो, हमने ये खोला बिहार, और बिहार के अंदर जो है, जो ये वाला क्षेत्र है, ये यहाँ, यहाँ कहीं जो होगा, देखो गया तो यहाँ कहीं जो है गया एक डिस्ट्रिक्ट है, तो वहाँ पर एक बांध बना हुआ है, रबर डैम का एक बांध बना हुआ है, उसको क्या नाम दिया गया है? बिहार जो है उसको गया जी रबर डैम उसका नाम दिया गया है। ठीक है बच्चों, आप यहाँ से आगे आओगे तो जो अगला क्वेश्चन है, नीरज चोपड़ा किस देश से आयोजित डायमंड लीग ट्रॉफी का खिताब जीतने वाले पहले भारतीय बने? तो अभी किस देश में इसका आयोजन किया गया है? तो बच्चों ये ज्यूरिख में किया गया है। कहाँ पर किया गया है? ज्यूरिख में किया गया है। और ज्यूरिख कहाँ पर है? स्विट्जरलैंड में है। अब अगर आप वर्ल्ड मैप पे देखना चाहोगे स्विट्जरलैंड कहाँ पर है, तो बच्चों आप लोग स्विट्जरलैंड को देख सकते हो। ये आपका जो वर्ल्ड मैप है, आप यहाँ देखो, ये जो देश है आप देख रहे होगे, तो यहाँ पर आप देखो, यहाँ कहीं जो ये फोर नंबर लिखा ना, ये फोर नंबर ये, ये है स्विट्जरलैंड। यूरोप का एक देश है जिसको हम बोलते हैं स्विट्जरलैंड, और स्विट्जरलैंड के अंदर एक जगह है जिसका नाम है ज्यूरिख। ठीक है, तो यहाँ पर जो है नीरज चोपड़ा गए थे, और कहाँ से गए थे देखो तो, अगर, अगर देखो तो इंडिया से, यहाँ से ये उड़ करके यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ गए थे बेचारे, इतनी दूर तक खेलने के लिए गए थे। यानी कि स्विट्जरलैंड कहाँ है? भारत से उत्तर पश्चिम दिशा में है। और यहाँ पर नीरज चोपड़ा ने क्या किया है, एक गेम जीता है। ठीक है बच्चों, अच्छा यहाँ से अगर हम आगे बढ़ें तो हाँ तो बच्चा पार्टी, ये जो अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है 114, नीरज चोपड़ा वाला हो गया क्वेश्चन। 115 नंबर देखिए, 115 नंबर कहा है कि पीएम नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली में स्थित सालों पुराने राजपथ का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? मतलब इन्होंने क्या कर दिया है, तो इसका नाम रख दिया इन्होंने कर्तव्य पथ। क्या नाम रखा बच्चे इसका? इन्होंने इसका नाम रखा है कर्तव्य पथ। ये राजपथ वही है जो आप जो है देखेंगे दिल्ली में इंडिया गेट के आसपास जो राजपथ है उसका नाम रख दिया गया है कर्तव्य पथ। अगर आप यहाँ से आगे बढ़ोगे, क्वेश्चन नंबर आप नेक्स्ट देखोगे कौन सा है ये, दो, दो सौ। अगर आप यहाँ से आगे बढ़ेंगे, अगर आप यहाँ से देखोगे तो यूएनडीपी प्रोग्राम, यूएनडीपी द्वारा जारी संयुक्त राष्ट्र मानव विकास सूचकांक में आ, भारत का जो है 119 देशों में एक सौ, सॉरी, बानवे देश, एक सौ इक्यानवे देशों में कौन सा रैंक रहा है? तो बच्चों इसमें जो है भारत का जो रैंक रहा है आ, ये 132 नंबर पे रहा है, 132। इसका मतलब ये है कि मानव विकास सूचकांक का मतलब होता है कि दुनिया के अंदर जो मनुष्य हैं उन मनुष्यों में जो डेवलपमेंट हो रहा है, विकास हो रहा है, तो उस विकास के मामले में भारत किस नंबर पे आता है? तो अगर एक सौ बानवे देश हैं तो एक सौ बानवे में से भारत जो है एक सौ बत्तीसवें नंबर पर आता है। अगला क्वेश्चन है कि ब्रिटेन पर सबसे लंबे समय तक शासन करने वाली साम्राज्ञी एलिजाबेथ द्वितीय का छियानवे वर्ष की उम्र में अभी निधन हो गया। वो कहाँ पर उनका, वो कहाँ पर उनका निधन हुआ है? स्कॉटलैंड में। एक्चुअली अगर आप थोड़ा सा मैप में जाकर के देखोगे, थोड़ा सा अगर हम लोग मैप पे जाकर के देखें तो बच्चों थोड़ा सा मैप अगर आप जाकर के देखोगे तो जो ब्रिटेन की स्थिति है, ब्रिटेन की स्थिति क्या है, ब्रिटेन की स्थिति अगर आप देखोगे तो ये यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर जो है अगर आप देखेंगे तो ये जो क्षेत्र, ये वाला, ये वाला क्षेत्र, ये देखिए, ये जो है ये, ये पूरा का पूरा जो क्षेत्र है ये वाला, इसको हम लोग बोलते हैं यूके, यूनाइटेड किंगडम बोलते हैं। और जो ये यूके यूनाइटेड किंगडम है, यहीं पर एक छोटा सा देश है जिसका नाम है Scotland, that is a part of, ये उसका पार्ट है स्कॉटलैंड। तो स्कॉटलैंड जो है ये किसका पार्ट है? यूके का पार्ट है। और ये अगर आप देखोगे इसको, अगर आप देखते हो इसको थोड़ा सा वाइड करके, तो ये देखो यहाँ कहीं जो एरिया है ना, ये यूनाइटेड किंगडम वाला, यहाँ पर जो है यूके आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है, आगे आप यहाँ से अगर हम आगे बढ़ते हैं, अपने क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग।
अगला क्वेश्चन जो है, किस थीम ने किस थीम के साथ 1 से 7 सितंबर 2022 को राष्ट्रीय पोषण सप्ताह मनाया गया? यानी कि वह थीम क्या था बच्चों? तो वह थीम थीम था सेलिब्रेट वर्ल्ड ऑफर फ्लेवर, यानी कि जो डी वाला ऑप्शन है ये सेलिब्रेट वर्ल्ड ऑफर फ्लेवर, ये हमारा थीम था। अच्छा, मिस अर्थ इंडिया 2022 का खिताब जीतने वाली वंशिका परमार किस राज्य की रहने वाली हैं? तो मिस ये वंशिका परमार जो हैं ये हिमाचल प्रदेश की हैं और मुझे उम्मीद है कि आप लोग इनकी शक्ल भी देखना चाहते हो, तो एक बार आप इनका फेस भी देख लीजिए वंशिका परमार का कि ये कैसी दिखती हैं, जिससे आप लोगों को याद करने में सुविधा हो, कोई आपको दिक्कत ना हो बच्चों थोड़ा भी। और आप इजीली जो है यहाँ से आकर के गूगल पे आप जा कर के और आप वंशिका परमार के बारे में देख सकते हैं। V A N S H I K A Vanshika Parmar, P A R Miss Earth. आप यहाँ से जाकर के इनकी इमेज देख सकते हैं और ये जो है भारत की तरफ से जो है इन्होंने मिस अर्थ का खिताब जीता है। आप ये देख सकते हैं, ये इनकी इमेज है, ये है मिस मिस वंशिका परमार, ठीक है। ये हिमाचल की रहने वाली हैं और इन्होंने जो है मिस अर्थ का खिताब जीता है, ठीक है बच्चा पार्टी। यहाँ से हम लोग अपने सवाल पर आए, अगर हम लोग अगला सवाल देखें यहाँ से, तो ये देखिए कह रहा है कि किस देश में वोल्कर टर्क यूएन मानवाधिकार आयोग ने वोल्कर टर्क यूएन मानवाधिकार आयोग ने एक नए वोल्कर टर्क जो है ये किस देश के रह, रहने वाले हैं और यूएन यूनाइटेड नेशंस मानवाधिकार आयोग के एक नए प्रमुख बने हैं। तो ये किस देश के रहने वाले बच्चों? तो ये ऑस्ट्रिया के रहने वाले हैं। ऑस्ट्रिया कहाँ है? तो ऑस्ट्रिया यूरोप में है, जहाँ पर स्विट्जरलैंड था ना, उसके ठीक हल्का सा पूरब में आप देखोगे तो ऑस्ट्रिया है, वहाँ के रहने वाले हैं ये। हाल ही में दक्षिण अफ्रीका ने दुनिया की सबसे लंबी और सबसे पुरानी मैराथन कॉमरेड्स को सफलतापूर्वक पूरा करने वाली भारत की पहली महिला कौन बनी है? तो बच्चों भारत की तरफ से जो है एरिका पटेल, ये जो है ये अफ्रीकन में दुनिया की सबसे लंबी पुरानी मैराथन कॉमरेड्स को सफलतापूर्वक पूरा करने वाली पहली महिला बनी है एरिका पटेल। अगर आप यहाँ से आगे जाओगे तो पीएम श्री, पीएम श्री योजना क्या है, जिसे पीएम श्री योजना क्या है जिसे हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने मंजूरी दी है। तो ये जो पीएम श्री मंत्री जो जो पीएम श्री ये मंत्रिमंडल पीएम श्री योजना है, तो उसके तहत जो है चौदह हजार पाँच सौ स्कूलों को मॉडल स्कूल बनाया जाएगा। चौदह हजार पाँच सौ स्कूलों को मॉडल स्कूल बनाया जाएगा। इसके तहत जो है शिक्षा को बेहतर करने का प्रयास किया जा रहा है। आप यहाँ से आगे जाओगे तो औषधि महानियंत्रक ने क्वेश्चन नंबर अगर आप देखिए थर्टी, अगर हम वन ट्वेंटी थ्री की बात करें तो औषधि महानियंत्रक ने भारत बायोटेक को नाक के माध्यम से लगाए जाने वाले टीके को आपातकालीन उपयोग हेतु मंजूरी दी है।
तो औषधि महानियंत्रक ने मतलब किसको ये मंजूरी दी है बच्चों? तो आप देखोगे तो इन्वोवैक को, इन्वोवैक एक कंपनी है और उनको जो है ये अधिकार, ये ये अधिकार दिया गया है कि वो नाक से लगाए जाने टीके को प्रयोग कर सकें। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री लिस ट्रस भारतीय मूल के किस व्यक्ति को देश का नया गृह मंत्री नियुक्त किया है? तो उन्होंने सुएला सुएला ब्रेवरमैन को, यानी कि इसको जो है उन्होंने नया गृह मंत्री नियुक्त किया है। किसने नियुक्त किया है? ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ने। मैं वो लेडीज़ हैं वहाँ पे नई नव नियुक्त हुई हैं, तो उन्होंने भारतीय मूल के, जो ये सुएला ब्रेवरमैन है ये भारतीय मूल के रहने वाले, तो भारतीय मूल के नागरिक हैं और वहाँ पर उनको ब्रिटेन में जो है गृह मंत्री के रूप में अपॉइंट किया गया है। ठीक है बच्चों, अगर हम यहाँ से देखें तो शिक्षक दिवस के मौके पर राष्ट्रपति मुर्मू ने कितने शिक्षकों को राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया है? तो इसको देखोगे आप तो इन्होंने 46 जो है, 46 अध्यापक हैं जिसको इन्होंने सम्मानित किया है। हमारी महामहिम राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 46 शिक्षकों को सम्मानित किया है। अगर आप देखेंगे नेपाल की राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी ने किसे नेपाली सेना के जनरल की मानद उपाधि से सम्मानित किया है? तो बच्चों ये जो नेपाल, जो नेपाली सेना के जनरल की मानद उपाधि से सम्मानित किया गया है, ये हैं लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे। कौन है ये? मनोज पांडे। इनको अपॉइंट किया गया है, मतलब सम्मानित किया गया है इस पद से। संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन ने किस भारतीय राज्य को अंतर्राष्ट्रीय यात्रा पुरस्कार 2023 प्रदान करने की घोषणा की है? तो बच्चों पश्चिम बंगाल को घोषणा की है। किसको की है? पश्चिम बंगाल को। हाल ही में बीसीसीआई ने स्वदेश में होने वाले सभी अंतर्राष्ट्रीय और घरेलू प्रतियोगिताओं का टाइटल प्रायोजक का अधिकार किसे दे दिया है? तो बच्चों ये मास्टर कार्ड को दे दिया गया। किसको दे दिया गया है ये? मास्टर कार्ड को। यानी कि आ, क्या कहा गया है? बीसीसीआई ने जितने भी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे या घरेलू जितने भी टाइटल प्रायोजक होंगे, मतलब उन सब की देखरेख कौन करेगा? मास्टर कार्ड करेगा। हाल ही में यूनेस्को ने भारत के किस शहर का global network of the learning cities में शामिल किया गया है? हाल ही में यूनेस्को ने भारत के किस शहर को global network of learning city में शामिल किया है? तो बच्चों यूनेस्को ने जो है तीनों को शामिल किया है। ठीक है बच्चों, उपरोक्त सभी को शामिल किया है। किस किस को? केरल के त्रिशूर को, केरल के नीलांबुर को और तेलंगाना का वारंगल, इन तीनों जिलों को जो है शामिल किया। किसने शामिल किया है? यूनेस्को ने। यूनेस्को क्या है? तो यूनेस्को जो है विश्व जो के जो भी धरोहर हैं उनको यूनेस्को जो है विश्व के जो धरोहर हैं उनको वह क्या करता है? उनको उनको संभाल के रखता है एक स्मृति के रूप में और एक संस्कृति के रूप में। आप थोड़ा सा यूनेस्को के बारे में जानना चाहते हो तो आप थोड़ा सा बैकग्राउंड में आ सकते हैं। आप हम इस पर आते हैं और इस पर आने के बाद हमने थोड़ा सा इसको बैक किया।
थोड़ा सा हमने इसको बैक किया और बैक आने के बाद आप देखिए यहाँ से थोड़ा सा प्रोग्राम को बैक करते हैं। यहाँ पे आप चेक करोगे UNESCO, right, U N E S C O. तो बच्चों यूनेस्को जो है इसको आप अगर सर्च करोगे तो इसके बारे में पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी, राइट। इसके बारे में हमको न्यूज़ देखना है तो हम न्यूज़ देख लेते हैं। देखो यूनेस्को जो है क्या है, द यूनाइटेड नेशंस कह रहा है कि यूनेस्को क्या है, इसको देख लीजिए। तो the United Nations Educational Scientific and Cultural Organization is a specialized agency of the United Nations aimed to promoting world peace and security through international cooperation in education, arts and science culture. इसका मतलब ये है कि यूनेस्को जो है एक राष्ट्रों का समूह है और ये इसका काम क्या है, इसका मुख्य काम ये है कि भारत के सॉरी विश्व के अंदर ये जो है प्रमोट करेगा, मतलब बढ़ावा देगा किसको, पीस को, शांति को, सिक्योरिटी को, सुरक्षा को, थ्रू इंटरनेशनल कोऑपरेशन। मतलब ये, ये प्रयास करेगा कि पूरे विश्व में सभी देश एक दूसरे को सहयोग करें और वो सहयोग किस फील्ड में करें, एजुकेशन के फील्ड में करें, आर्ट के फील्ड में मतलब कलाकृति के, साइंस के फील्ड में करें और कल्चर संस्कृति के फील्ड में करें। अच्छा, इसके अलावा जो है अगर आप देखोगे तो कुछ बातें हैं जो आपको याद कर लेनी चाहिए। जैसे यूनेस्को का जो हेडक्वार्टर है वो पेरिस में है और पेरिस कहाँ है बच्चों, फ्रांस, फ्रांस के अंदर है। यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहाँ है, पेरिस, पेरिस फ्रांस। याद कर लो इसको, क्वेश्चन आ सकता है। यूनेस्को की स्थापना हुई कब, तो 16 नवंबर 1945 को लंदन में किया गया था। कहाँ किया गया था, 16 नवंबर 1945 को लंदन में किया गया था। और उस समय जो लंदन है that was the part of United Kingdom. अभी हेड कौन है इसके, तो अभी इसके हेड कौन है, ऑड्रे ऑजुले। अभी हेड कौन है, ऑड्रे एड, ऑड्रे ऑजुले। और जब यूनेस्को की स्थापना की गई थी तो उसमें कौन-कौन से देश इसके फाउंडर थे, तो इंडिया था, यूएस था, चाइना था, फ्रांस था, Mexico, Brazil, Turkey, Egypt, United Kingdom, Canada, Greece, Australia और मोर, और सारी कंट्रीज थी जो इसके पार्ट थी। तो बच्चों ये जो सारा पार्ट है that is the, that was the well known thing about the UNESCO. और मुझे उम्मीद है आपको यूनेस्को समझ में आ रहा होगा कि सारी बातें हैं क्या। आप यहाँ से आगे आइए, अपने क्वेश्चंस पर आइए। तो यहाँ क्वेश्चन में कह रहा है आपसे कि हाल ही में किस राज्य में पुधुमाई पेन योजना का शुभारंभ किया गया है। क्वेश्चन पूछ रहा है, सॉरी क्वेश्चन ये कह रहा है कि हाल ही में किस राज्य में पुधुमाई पेन योजना को प्रारंभ किया गया है। तो पुधुमाई पेन योजना को कहाँ पर प्रारंभ किया गया है बच्चों, तमिलनाडु में। तमिलनाडु में, तमिलनाडु में जो है पुधुमाई पेन योजना को शुरू किया गया है, दैट इज इंपॉर्टेंट. अमेरिका के किस पूर्व राष्ट्रपति को एमी पुरस्कार 2022 प्रदान किया गया है? तो ये बच्चों प्रदान किया गया है बराक ओबामा को। एमी पुरस्कार 2022 किसको दिया गया है? बराक ओबामा को। उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित भरतौल गांव आरओ का पानी हर ग्रामीणों के घर तक पहुंचाने वाला राज्य का पहला गांव बन गया है? तो बच्चों इसमें जो है बरेली, उत्तर प्रदेश के ज़िले में स्थित भारतौल गाँव। भारतौल गाँव जो है वो बरेली में स्थित है और यहाँ के प्रत्येक व्यक्ति को जो है आरओ का पानी उपलब्ध कराया जा रहा है। ठीक है बच्चा पार्टी। अच्छा, यहाँ से आगे बढ़ते हैं, जरा सवाल देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन दिया है कि उत्तर मध्य रेलवे एनसीआर ने चुनार में चोपन खंड पर किस नाम से पहली बार 2.7 किलोमीटर लंबी लाल लॉन्ग हॉल ट्रेन का परिचालन किया है? लॉन्ग हॉल ट्रेन का परिचालन किया है। तो अगर आप इस क्वेश्चन का आंसर देखोगे तो भाई साहब पिनाका, पिनाका ये उत्तर रेलवे मध्य एनसीआर ने चुनार से चोपन खंड पर किस नाम से पहली लंबी लॉन्ग हॉल ट्रेन का, तो उस ट्रेन का नाम क्या बच्चा? पिनाका नाम है। उसका नाम क्या बच्चा? पिनाका। पिनाका उस ट्रेन का नाम है, आप ध्यान रखोगे। हाल ही में भारत किस देश को पीछे छोड़कर दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया है? भारत ने भी किसको पीछे छोड़ा है और दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया बच्चों? तो इसने ब्रिटेन को पीछे छोड़ा है, ब्रिटेन को पीछे छोड़ा है, ब्रिटेन को। और ब्रिटेन के बाद आज भारत दुनिया का पांचवां सबसे बड़ा अर्थव्यवस्था बन गया। अर्थव्यवस्था का मतलब क्या है कि भारत के अंदर जो है सबसे ज़्यादा उत्पादन, आयात निर्यात और जो मतलब हम व्यापार करते हैं, खरीदते बेचते हैं, तो उसका जो आकार है पैसे का, वो मतलब जो साइज़ है हमारा वो ज़्यादा बड़ा है। किससे? ब्रिटेन से। हाल ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोच्चि में भारत को किस पहले स्वदेश निर्मित विमान वाहक पोत का जलावतरण किया है? तो बच्चों इसका नाम है आईएनएस विक्रांत। आईएनएस विक्रांत को जो है अभी, अभी हाल ही में कोच्चि में जो है जल में उतारा गया है, इसको, इसको जो है कमीशन किया गया है, आप कह सकते हो। तो भारतीय खाद्य सुरक्षा मानक प्राधिकरण F S A F S S A I द्वारा फाइव स्टार की रेटिंग पाने वाले उत्तर प्रदेश का पहला जेल कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश का पहला जेल कौन सा है? तो फतेहगढ़ सेंट्रल जेल। कौन सा होगा बच्चा? फतेहगढ़ सेंट्रल जेल। ये फतेहगढ़ सेंट्रल जेल जो है ये भारत का फाइव स्टार जेल है। फाइव स्टार का मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर कैदियों के लिए जो मानक तय किए गए हैं वो सभी मानक पूरे किए जाते हैं। और कैदियों को जो भी, भाई कैदी के भी अपने कुछ अधिकार हैं, तो उन अधिकारों को सबसे बेहतरीन तरीके से फॉलो किया जा रहा है। कहाँ पर? फतेहगढ़ सेंट्रल जेल में। हाल ही में नासा ने किस यंत्र की मदद से मंगल ग्रह पर ऑक्सीजन बनाने का सफल परीक्षण किया है? तो बच्चों उसका नाम है मॉक्सी। क्या नाम है इसका? मॉक्सी। मॉक्सी के, मॉक्सी के प्रयोग से जो है नासा ने सफल ऑक्सीजन बनाने का एक प्रयोग जो है उसको सफल प्रूफ किया है। हाल ही में अखिल भारतीय फुटबॉल संघ all India football federation A I F F के अध्यक्ष कौन नियुक्त किए गए हैं? तो बच्चों कल्याण चौबे को जो है अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। किसको नियुक्त किया गया है? कल्याण चौबे को अध्यक्ष नियुक्त किया गया है बच्चों।
भाई साहब कल्याण चौबे को नियुक्त किया गया है। आप यहाँ से अगर आगे बढ़ते हो, आप यहाँ से अगर क्वेश्चन को आगे बढ़ाते हो तो क्वेश्चन पूछा है संयुक्त राष्ट्र ने अफगानिस्तान में अपना नया विशेष दूत किसे नियुक्त किया है? तो संयुक्त राष्ट्र ने अफगानिस्तान में, तो बच्चा इनका जो नाम है रोजा ओटुनबायेवो, रोजा ओटुनबायेवा को अपना जो है नया वहां पर राजदूत नियुक्त किया है। हाल ही में किस राज्य ने सामूहिक कृषि व व लोक उत्सव व लोक पर्व नुआखाई उत्सव को मनाया है? नुआखाई उत्सव को मनाया है। तो बच्चों ये जो उत्सव मनाया जाता है ये उड़ीसा मनाया जाता है। ये कहाँ मनाया जाता है? ये ये उड़ीसा में मनाया जाता है। आंसर क्या होगा आपका? उड़ीसा। आंसर क्या होगा? उड़ीसा में मनाया जाता है। नुआखाई पर्व पूछा आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे, नुआखाई महोत्सव कहाँ? तो उड़ीसा में। नुआखाई महोत्सव कहाँ? उड़ीसा में। हाल ही में सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने किस नाम से सर्वाइकल कैंसर के खिलाफ भारत का पहला टीका लॉन्च किया है? तो क्यू एच पी वी क्या है question? Serum Institute of India ने किस नाम से सर्वाइकल कैंसर के खिलाफ भारत का पहला टीका लॉन्च किया है? तो उसका नाम क्या बच्चों? Q H P V, Q H P V. Bharat का पहला थ्री डी मुद्रित डाकघर कहाँ खोला जाएगा? तो बंगलुरु में खोला जाएगा। थ्री डी मुद्रित डाकघर मतलब जो इमेज उस पर प्रिंट होंगी वह थ्री डायमेंशनल होंगी। आ, मतलब आप एक चित्र को जो है वो तीन डायमेंशन को उसको देख सकते हो आप, मतलब चित्र उभरा हुआ महसूस होगा आपको। तो ऐसा डाकघर कहाँ खोला जाएगा? बंगलुरु में। हाल ही में नीति आयोग ने भारत का सर्वश्रेष्ठ आकांक्षी जिला किसे घोषित किया है? तो बच्चों हरिद्वार को जो है उन्होंने श्रेष्ठ आकांक्षी जिला, आकांक्षी का मतलब क्या है? जो हरिद्वार है वो सबसे ज़्यादा जो है आ, आ, मतलब अपने आप को विकसित करना चाहता है, यानी कि सर्वाधिक प्रोग्रेसिव सील है कौन? हरिद्वार। हाल ही में भारतीय ओलंपिक संघ के अंतरिम अध्यक्ष के रूप में किसने कार्यभार को संभाला है? तो बच्चों यहाँ जो है आदित्य सुमरीवाला ने, सॉरी आदिल सुमरीवाला ने इन्होंने कार्यभार को संभाला है। ये जो अभी पिछला क्वेश्चन था आदित्य आदिल आदिल सुमरीवाला, तो इन्होंने संभाला है। तो आई ओ ए क्या है? इंडियन ओलंपिक फेडरेशन, यानी कि वो वो संगठन जो भारतीयों के लिए जो है ओलंपिक के लिए टीम का चयन करता है। तो उस संघ के अध्यक्ष जो हैं कौन नियुक्त किए गए हैं? आदिल सुमरीवाला, इनको नियुक्त किया गया है। दिल्ली के मेहरौली में कुतुब मीनार स्थित किस स्थल को राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया गया है? तो बच्चा यहाँ पर जो ताल है ना, अनंग ताल, अनंग ताल को जो है राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया गया है। लुसाने में आयोजित डायमंड लीग 2022 जीतने वाले, लुसाने जो है बच्चा ये फ्रांस में है, डायमंड लीग जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? तो भैया ये कौन है? नीरज चोपड़ा। नीरज चोपड़ा जो है इन्होंने डायमंड लीग में जो है भाला फेंका और मैच को जीत लिया, मतलब अवार्ड को जीत लिया।
अगर हम यहाँ से आगे बढ़ें, हम क्वेश्चन देखें नेक्स्ट, तो यहाँ पे कह रहा है कि भारत सरकार ने किस वर्ष तक शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य हासिल करने की घोषणा की है? मतलब किस वर्ष तक टारगेट है? तो भैया ये जो टारगेट है ये वर्ष 2070 तक का टारगेट है। क्या टारगेट है ये? शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य हासिल करने की घोषणा की है। इसका मतलब ये है कि जो मतलब जो हम लोग कार्बन, जैसे हम किसी चीज़ को जलाते हैं, जैसे अगर हम डीजल, अगर हम एनर्जी बनाते हैं तो उसमें कार्बन कोयला जलाते हैं, पेट्रोल जलाते हैं, तो वो जलाने के बाद जो है हमको कार्बन धुआँ निकलता है। तो यानी कि हम इस तरह की एनर्जी का विकास कर लेंगे कि हमसे किसी भी तरह का धुआँ उत्पन्न नहीं होगा। तो ये टारगेट है किसका? भारत सरकार का। 2022 में 2022 के यूनेस्को शांति पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो एंजेला मर्केल को, ये पहले जर्मनी की जो है वाइस, मतलब जर्मनी की चांसलर थी एंजेला मर्केल, तो इनको जो है 2022 के यूनेस्को शांति पुरस्कार, ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन बन सकता है, यूनेस्को शांति पुरस्कार किसको दिया गया है? तो एंजेला मर्केल को दिया गया है। हाल ही में किस देश में दुनिया की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन लॉन्च की गई है? महत्वपूर्ण क्या बच्चों? हाइड्रोजन से चलने वाली। तो अभी कौन सा ऐसा देश है जिसने ऐसी ट्रेन बनाई है जो हाइड्रोजन से चलती है? तो वो देश है बेटा जर्मनी। कौन है वो? जर्मनी। यानी कि जर्मनी एक पहला ऐसा राष्ट्र बन गया है जहां पर हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन का निर्माण किया गया है। ठीक है बच्चों, हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने कहा सिंगापुर की तर्ज पर देश का पहला नाइट सफारी और जैव विविधता पार्क बनाने की घोषणा की है? तो भैया ये इन्होंने कहा है लखनऊ में। इन्होंने कहाँ कहा है? लखनऊ में। नाइट सफारी पार्क का मतलब ये है कि रात में जो है आप वहाँ जा करके और उस चिड़ियाघर में घूम सकते हो। सफारी पार्क का मतलब होता है एक ऐसा राष्ट्रीय उद्यान या एक ऐसा पार्क जो कृत्रिम रूप से बसाया जाता है, तो उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं बच्चों नाइट, उसको बोलते हैं सफारी। उसको क्या बोलते हैं? सफारी। सफारी क्या होता है? जहाँ पर कृत्रिम रूप से जीवों को ला करके बसाया जाता है। और जैव विविधता पार्क का मतलब होता है कि जहाँ पर कई प्रकार के पेड़ पौधे के साथ सर्वाइव करते हो। तो ये प्रोग्राम कहाँ शुरू किया गया? लखनऊ में ऐसा प्रोग्राम करने की बात कही गई है। हाल ही में विश्व कैडेट जूडो चैंपियनशिप में स्वर्ण जीतने वाली पहली भारतीय लिंथोई चनम्बम किस राज्य की हैं? तो ये जो लिंथोई चनम्बम हैं ये बच्चों मणिपुर की हैं। आप लिंथोई लिंथोई चनम्बम को देखेंगे तो आइए देखते हैं एक बार, हम भी देख लेते हैं लिंथोई चनम्बम को कि वो कैसा खेलती हैं, कैसे दिखती हैं। आप यहाँ पर जाएंगे तो सबसे पहले आप यहाँ पर सर्च करेंगे, लिंथोई, ये देखिए ये आ गए लिंथोई सनम्बनम, लिंथोई चंबनम, ये हैं, ये लिंथोई, ये देखिए इनका फोटो भी आ गया है। और ये लिंथोई, इनका इनका जो पूरा नाम है बच्चों, वो नाम क्या है इनका? इनका नाम है लिंथोई चनम्बम, चनम्बम। तो ये लिंथोई चनम्बम है और ये जो है इन्होंने क्या किया हुआ है, इन्होंने विश्व कैडेट जूडो चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है, ठीक है। और ये कहाँ के रहने वाली हैं? ये मणिपुर की रहने वाली हैं। आइए हम लोग अपने काम पर आते हैं, क्वेश्चन देखते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात में कहाँ भारत का पहला भूकंप स्मारक स्मृति वन राष्ट्र को समर्पित किया है? नरेंद्र मोदी ने, जो हमारे प्रधानमंत्री हैं माननीय नरेंद्र मोदी ने गुजरात में कहाँ भारत का पहला भूकंप स्मारक स्मृति वन राष्ट्र को समर्पित किया है? तो बच्चों ये भुज में समर्पित किया है इन्होंने। भुज, भुज कहाँ है बच्चों? गुजरात में, और गुजरात के बिल्कुल तटीय क्षेत्र में है जहाँ पर अरब सागर की सीमाएं लगती हैं। हाल ही में रिलायंस इंडस्ट्री दुनिया का सबसे बड़ा कार्बन फाइबर प्लांट कहाँ बनाने की घोषणा की है? ये कार्बन फाइबर प्लांट जो है बच्चों, इन, इन्होंने कहाँ पर लगाया है? तो आप देखोगे तो इन्होंने हजीरा में, ये हजीरा में जो है रिलायंस इंडस्ट्री ने एक कार्बन फाइबर प्लांट लगाने की बात की है। इसका मतलब है कि जितना कार्बन निकल रहा है, कार्बन उत्सर्जन हो रहा है, तो उसका, उसको प्लास्टिक के रूप में कन्वर्ट करने की क्षमता को विकसित करना, ये जो है ये अभी रिलायंस ने ऐसा प्रोग्राम किया है। हाल ही में किस, हाल ही में किस राज्य में राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक खेल का आयोजन हुआ है? राजीव गांधी खेल ओलंपिक आयोजन, तो ये राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक खेल का आयोजन ये कहाँ पर हुआ है? तो इसका जो आयोजन हुआ है बच्चों वो हुआ है राजस्थान में। कहाँ हुआ है? राजस्थान में। राजीव गांधी ग्रामीण खेल ओलंपिक का आयोजन कहाँ हुआ है? राजस्थान में हुआ है। हाल ही में राष्ट्रमंडल संसदीय संघ के कोषाध्यक्ष कौन चुने गए हैं? तो ये चुने गए हैं अनुराग शर्मा। ये कौन चुने गए हैं? अनुराग शर्मा। हाल ही में राष्ट्रीय राष्ट्रमंडल संसदीय संघ के जो राष्ट्रमंडल संसदीय संघ है कि कोषाध्यक्ष कौन चुने गए हैं? कि कोषाध्यक्ष कौन चुने गए हैं? कौन चुने गए हैं? अनुराग शर्मा चुने गए हैं, ठीक है। अच्छा, आप यहाँ से आगे जाइए। हवा से पानी उत्पन्न करने वाला किस स्वदेशी मशीन से मुंबई डिवीजन के स्टेशनों पर पानी पी, पीने का पानी उपलब्ध कराया जाएगा? हवा से पानी उत्पन्न करने वाला, भाई साहब हवा से पानी उत्पन्न करने वाला मतलब हवा से पानी कैसे पैदा कर देगा भाई साहब? जो हवा के अंदर मॉइस्चर नमी है ना, उस नमी को पानी के रूप में कन्वर्ट करेगा। तो ये जो प्रोग्राम है ये कहाँ, ये मतलब जो है स्टेशनों पर पीने पानी उपलब्ध करा रहा है। किस स्वदेशी मशीन? तो उस मशीन का नाम भैया मेघदूत। क्या नाम है उसका? मेघदूत। मेघदूत एक ऐसा मशीन है जिससे जो है क्या होगा, वो मॉइस्चर को कलेक्ट करके पानी बना करके और पीने का पानी उपलब्ध कराएगा। कौन? मेघदूत। किस राज्य सरकार ने महिलाओं के लिए एक ऋण योजना महिल निधि की शुरुआत की है? तो बच्चों ये राज्य है राजस्थान। ये कौन सा राज्य भैया? राजस्थान। 31 अगस्त 2022 को चौसठवें रोमन मैग्सेसे अवार्ड किसे देने की घोषणा की गई है? भैया ये रोमन मैग्सेसे अवार्ड जो है ये फिलीपींस की राजधानी मनीला में दी जाती है और ये पत्रकारिता के क्षेत्र में दी जाती है। और पत्रकारिता के क्षेत्र में जब ये दी जाएगी तो यहाँ पर देखिए तो जो तीनों के तीनों लोग हैं, इन तीनों का नाम इस बार घोषित किया गया है उपरोक्त तीनों को। तो कौन कौन लोग हैं? कंबोडियाई मनोचिकित्सक सेथियारा छिम को, जापानी नेत्र रोग विशेषज्ञ तदाशी हतोरी को और फ्रांसीसी पर्यावरण कार्यकर्ता गैरी बेनीधिची को। यानी कि ये तीन नाम जो हैं आप इसको ध्यान रखेंगे। और कैसे कई बार एग्जाम में क्वेश्चन बनता है कि इसमें से कोई इन तीनों का नाम दे देगा, एक और उल्टा नाम दे देगा, बोलेगा इसमें से कौन ऐसे हैं जिनका नाम रोमन मैग्सेसे अवार्ड के लिए नहीं चुना गया है, तो आपको हम पहचानना पड़ेगा। सड़सठवें फिल्म फेयर पुरस्कार 2022 में किसे लाइफ टाइम अचीवमेंट से अवार्ड दिया गया है? लाइफ टाइम अचीवमेंट से तो सुभाष घई को दिया गया बच्चों। किसको दिया गया है? सुभाष घई। सुभाष घई जो है भारतीय सिनेमा में एक अच्छा नाम है, इन्होंने कई सारी पिक्चरों को बनाया है। सुभाष घई को आप देख सकते हैं, इनकी कई सारी मूवीज को आप देख सकते हैं। तो तत्कालीन सोवियत संघ के किस पूर्व राष्ट्रपति को मास्को में 3 अगस्त 2022 का निधन हो गया? तो बच्चों इसमें से मिखाइल गोर्बाचोव का, कौन थे? मिखाइल गोर्बाचोव, इनका जो है क्या हो गया है? निधन हो गया है। सॉरी। पंद्रहवें अंतर्राष्ट्रीय खगोल विज्ञान और खगोल भौतिकी ओलंपियाड में भारत किस स्थान पर रहा है? तो बच्चों भारत तीसरे स्थान पर रहा है। मतलब पंद्रहवें अंतर्राष्ट्रीय खगोल विज्ञान मतलब वैश्विक स्तर पे विश्व में जो है उसमें जैसे कि दुनिया भर के साइंटिस्ट बुलाए जाते हैं, वैज्ञानिक बुलाए जाते हैं, और वो लोग जो है आकर के वहाँ पर जैसे ओलंपियाड होता है, ओलंपियाड का मतलब होता है बच्चा कंपटीशन। तो उस कंपटीशन में खगोल विज्ञान का मतलब होता है यूनिवर्स के बारे में, और खगोल भौतिकी का मतलब फिजिक्स, यूनिवर्सल फिजिक्स, जो हम यूनिवर्स से रिलेटेड जितनी फिजिक्स है उसको हम देख सकते हैं। तो इसमें जो है भारत तीसरे स्थान पर रहा है। हाल ही में स्वदेशी रूप से निर्मित पहली हाइड्रोजन ईंधन सेल बस का अनावरण कहाँ किया गया है? तो बच्चों ये एक जो है एक बस है, हाइड्रोजन ईंधन सेल, यानी कि इस जो हाइड्रोजन ईंधन सेल यानी कि इस पर चलने वाली बस कौन सी है? पुणे में, भारत के पुणे में इस बस को ट्रायल किया गया, लॉन्च किया गया है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इम्यूनोलॉजी का director, national institute of immunology, ये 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 इसका जो डायरेक्टर है किसे नियुक्त किया गया है? तो बच्चों देवाशीष मोहंती को, देवाशीष मोहंती को जो है नियुक्त किया गया है, देवाशीष मोहंती को। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का सचिव किसे नियुक्त किया गया है? राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का सचिव राजेश वर्मा को, भाई साहब किसको? राजेश वर्मा को। 23 अगस्त 2022 को एचपीसीएल ने किस राज्य में गोबर से संपीड़ित बायोगैस परियोजना की शुरुआत की है? तो बच्चों वो कौन है? राजस्थान में। कहाँ पर शुरू की गई है? राजस्थान में। केंद्र सरकार ने किसे इंग्लैंड में भारत का नया उच्चायुक्त नियुक्त किया है? केंद्र सरकार ने किसे भारत में इंग्लैंड भारत किसे इंग्लैंड में भारत का नया उच्चायुक्त नियुक्त किया है? तो विक्रम दोराई स्वामी को, विक्रम दोराई स्वामी को। ये उच्चायुक्त क्या होता है बच्चों? इसको बोलते हैं ambassador, A M B A double S A D O R, ambassador. इसको हम बोलते हैं राजदूत। क्या बोलते हैं भैया? राजदूत। राजदूत का मतलब क्या होता है? जो भारत सरकार का रिप्रेजेंटेशन करे उस पर्टिकुलर देश के अंदर, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों? इसको हम लोग राजदूत बोलते हैं। ठीक है। हाल ही में शंघाई सहयोग संगठन के सदस्यों के रक्षा मंत्रियों की वार्षिक 2022 बैठक कहां पर संपन्न की गई है? तो बच्चों ये ताशकंद में संपन्न की गई है। ताशकंद कहाँ है? कजाकिस्तान में। तो ताशकंद में अभी संपन्न की गई है। तेईसवें केंद्रीय तेईसवें केंद्रीय क्षेत्रीय परिषद की बैठक कहाँ पर आयोजित की गई है? तो ये बच्चों कहाँ पर की गई है? भोपाल में। ये है क्या? तो केंद्रीय क्षेत्रीय परिषद की बैठक। ठीक है भाई साहब। अगला है, देश की पहली एजुकेशनल एजुकेशन टाउनशिप कहाँ विकसित की जाएगी? तो देश की जो पहली एजुकेशन टाउनशिप है उसको कहाँ विकसित किया जाएगा? तो बच्चों इसको उत्तर प्रदेश में विकसित किया जाएगा। कहाँ पर विकसित किया जाएगा? उत्तर प्रदेश में। एजुकेशन टाउनशिप कहाँ विकसित किया जाएगा? तो जो है सिक्सटी नाइन क्वेश्चन है, कहाँ पर? उत्तर प्रदेश में। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ पर एशिया का सबसे बड़ा प्राइवेट अस्पताल का उद्घाटन किया है? सबसे बड़ा प्राइवेट हॉस्पिटल का उद्घाटन किया है तो बच्चों फरीदाबाद में किया है। आंसर क्या होगा इसका? डी, फरीदाबाद। इसका आंसर क्या होगा बच्चा पार्टी? डी। डी कहाँ है? फरीदाबाद में।
आज़ादी के अमृत महोत्सव का साउथ ईस्टर्न सेंट्रल रेलवे ने किस नाम से भारत की सबसे लंबी मालगाड़ी का परिचालन किया? तो किस नाम से किया? सुपर वासुकी। उसका नाम क्या था बच्चों? सुपर वासुकी। जो सबसे लंबी रेलगाड़ी चली है उसका नाम है सुपर वासुकी। अगर आप यहाँ जाओ तो सत्रहवें प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन 2023 कहाँ पर आयोजित किया गया? तो बच्चा पार्टी ये इंदौर में किया गया है। कहाँ पर किया गया है? इंदौर। ये प्रवासी भारतीय दिवस क्या है? सत्रहवें प्रवासी भारतीय दिवस क्या है? तो प्रवासी भारतीय दिवस का मतलब होता है कि यानी कि <clears throat> जो भारतीय मूल के लोग बाहर जाकर के बस गए हैं तो उनको भारत में बुलाना और उन्हीं की स्मृति में हम लोग ये प्रवासी दिवस मनाते हैं। उनके आने से भारत में कई सारा लाभ भी है। तो हम लोग उनकी स्मृति में क्या करते हैं बच्चों, ये प्रवासी दिवस मनाते हैं और अपनों से कनेक्ट होना, इसका जो दूसरा सेंस है वो अपनों से कनेक्ट होना है। तो पैंसठवां राष्ट्रमंडल संसदीय राष्ट्रमंडल संसदीय सम्मेलन 2022 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये कनाडा में। कहाँ किया गया है? कनाडा में। तो पैंसठवां राष्ट्रमंडल संसदीय सम्मेलन, ये राष्ट्रमंडल क्या बच्चों, मैंने फिर कहा है कि देशों की संख्या चौवन है और वो सभी देश जो कभी ब्रिटेन के गुलाम हुआ करते थे, उन्होंने जब ब्रिटेन ने उनको मुक्त किया तो उन्होंने क्या बना लिया ग्रुप, जिसको बोलते हैं राष्ट्रमंडल। अगला सवाल है, गूगल ने भारत के किस प्रसिद्ध भौतिक और मौसम विज्ञानी को उनकी 104वीं जयंती पर खास डूडल बनाकर सम्मानित किया गया? ऐसे कौन से वैज्ञानिक थे भारत की तरफ से? तो बच्चों इसमें जो है, जो वैज्ञानिक थे तो इसमें अन्ना मणि साहब थे। कौन थे साहब? अन्ना मणि साहब। इनके नाम पर जो है गूगल ने डूडल बनाया है। हाल ही में किस खेल के पूर्व कप्तान समर बनर्जी का निधन हो गया है? तो ये बच्चा हॉकी के पूर्व कप्तान थे। कौन? समर बनर्जी। ये कहाँ के रहने थे? ये ये बंगाल के रहने वाले थे। हाल ही में किस देश के पत्रकार फहमीदा अजीम को पुलित्जर पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है? फहमीदा अजीम को किस से सम्मानित किया गया है? बांग्लादेश। हाल ही में केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने किस नाम से एक शैक्षणिक मोबाइल गेम लॉन्च किया है? किस नाम से शैक्षणिक मोबाइल गेम लॉन्च किया है? तो आज़ादी क्वेस्ट के नाम से उन्होंने क्या किया है? लॉन्च किया, आज़ादी क्वेस्ट। अगर आप यहाँ से आगे बढ़ते हो तो देश का पहला पूर्ण कार्यात्मक आदिवासी साक्षर जिला कौन सा है? तो देश का पहला जो होगा ये मंडला जिला होगा बच्चा। कौन सा होगा इसमें आंसर आपका? मंडला जिला होगा। ये ये हमारा सही आंसर है। 23 अगस्त से 1 सितंबर 2022 तक कौन सा सप्ताह बनाया गया है? तो कौन सा सप्ताह मनाया गया? तो विश्व जल सप्ताह। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एग्जाम में आ सकता है। 23 अगस्त से 22 सितंबर तक, ये डेट भी आपको याद रखना है और हो सकता है कि पूछ ले कि विश्व जल सप्ताह कब मनाया गया है। तो 23 अगस्त से 1 सितंबर 2022 तक आपको डेट भी याद रखना है और ये भी याद रखना है कि इस बीच में जल सप्ताह मनाया गया है। तो अगस्त का लास्ट वीक जो है उसको विश्व जल सप्ताह के रूप में मनाया गया है। ठीक है बच्चों, हाल ही में चंडीगढ़ हवाई अड्डे का नाम क्या रखा गया है? तो भैया जो अभी हवाई गढ़ जो मतलब ये जो चंडीगढ़ हवाई अड्डा है उसका नाम चौधरी सॉरी भगत सिंह के नाम पर रखा गया है, शहीद भगत सिंह जी हवाई अड्डा। हाल ही में विदेश मंत्री एम एस जयशंकर ने किस देश में महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किया है? तो बच्चे ये किया है पराग्वे में। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि ये पराग्वे है कहाँ, तो चलो भैया एक बार देख लेते हैं, अपने बैक में लोग जा करके देख लेते हैं कि पराग्वे कहाँ है। आइए वर्ल्ड मैप पर आइए। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे बच्चों, तो ये जो आप देख रहे हैं ये ये देखिए, ये एक देश है जिसका नाम है पराग्वे। ये देखिए आप, ये ये देखिए, बिल्कुल आप जाइए यहाँ से, कहाँ पर आप जाएंगे, यहाँ से आप जाएंगे ब्राज वो दक्षिण अमेरिका में, तो यहाँ पर पराग्वे है। तो यहाँ पर जो है महात्मा गांधी की जो है एक मूर्ति का अनावरण किया गया है। क्वेश्चन ये था कि जयशंकर महात्मा गांधी की प्रतिमा का, तो बच्चों यहाँ से अगर आप देखोगे ना भारत को, कि भारत के साथ संबंध किधर है, इसका भारत से कनेक्शन किधर है, तो अभी हम लोग यहाँ कहीं बैठे हैं इस जगह पे, आप देखो यहाँ हम लोग बैठे हैं और यहाँ से सीधा पराग्वे ये है। तो बच्चों ये जो दूरी है ये अप्रॉक्सीमेटली जो होगी, लगभग जो होगी 20 से बाईस हजार किलोमीटर के आसपास है, ठीक है। और यहाँ पर जो है गांधी जी की प्रतिमा का अनावरण किया गया। हम लोग कहाँ बैठे हैं? हम लोग यहाँ बैठे हैं, हम लोग यहाँ बैठे हैं इंडिया के अंदर। ये बहुत बड़ा एरिया मैं कवर कर रहा हूँ, इसमें तीन चार राज्य शामिल हो जाएंगे, लेकिन हम लोग अभी कहाँ बैठे हैं? हम लोग इंडिया के अंदर बैठे हैं, ठीक है बच्चों पार्टी। नेक्स्ट देखिए सवाल, हम लोग बैक टू अपने सब क्वेश्चन पर आते हैं। फिर इसमें कह रहा है क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि किस राज्य के मिथिला, किस राज्य के मिथिला मखाना को जियोग्राफिकल इंडिकेशन जीआई टैग दिया गया है? तो किस राज्य के मिथिला मखाना को, तो जो बच्चा पार्टी झारखंड को ये दिया गया है। किसको दिया गया है? झारखंड को। आप अगर यहाँ से आगे बढ़ते हो तो हाल ही में भारत, चीन, रूस, मंगोलिया और तजिकिस्तान सेनाओं के बीच किस नाम से युद्ध एक युद्धाभ्यास का आयोजन किया गया? तो ये तीन देशों ने मिल करके जो है वोस्तोक 2022 के नाम से युद्धाभ्यास इन्होंने किया, वोस्तोक 2022 के नाम से। हाल ही में भारत अमेरिका ने संयुक्त विशेष सैन्य बलों के तेरहवें संस्करण के अभ्यास वज्र प्रहार 2022 कहाँ संपन्न किया गया है? तो बच्चों ये जो है ये हिमाचल प्रदेश में संपन्न किया गया है। कहाँ संपन्न किया गया है? हिमाचल प्रदेश में संपन्न किया गया है। न्यायमूर्ति उमेश उदय उमेश यूयू ललित भारत के कौवे, कौवे ने मतलब कौन से नंबर के मुख्य न्यायाधीश बनेंगे? तो बच्चों ये जो है भारत के उनचासवें मुख्य न्यायाधीश हैं, ये भारत के उनचासवें मुख्य न्यायाधीश हैं, फोर्टी नाइन्थ। क्या नाम है इनका? उमेश उमेश यू यू ललित, उमेश उदय उमेश ललित।
हाल ही में किस भारतीय खिलाड़ी ने अपने पहले डेब्यू मैच के साथ लगातार 16 मैच जीतने का विश्व रिकॉर्ड बनाया है? तो बच्चों इसमें जो है दीपक हुड्डा, दीपक हुड्डा ने जो है लगातार 16 मैच जीतने का विश्व रिकॉर्ड बनाया है। यहीं सब लोग फिर आगे वीडियो को कंटिन्यू करेंगे। अभी नेक्स्ट वीडियो फिर आएगी, तब तक इसको कंटिन्यू वॉच करो, अगली वीडियो फिर आने वाली है। Thank you so much guys, bye bye, take care, will see you later.